एवरीवन, ibps ने 2021 और 22 के लिए एक कैलेंडर जारी कर दिया है जो टेंटेटिव एग्जाम का है, यानी कि जो आने वाले टाइम में एग्जाम्स होने वाले हैं उनकी क्या डेट्स होंगी, कब कब एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, प्री, मेंस या इंटरव्यू, उनकी डेट जारी कर दी है। तो ये कैलेंडर जो है 2020 और 21 के लिए है। जैसे कि देख रहे हैं हम सभी कि आरआरबीज़ के लिए सीआरपी जो आरआरबी के थ्रू होता है ये 10 नंबर का ऑफिस असिस्टेंट के लिए एंड सीआरपी आरआरबी 10 ऑफिसर्स के लिए जो डेट्स जारी गई हैं वो कुछ, कुछ इस तरह से हैं। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए यानी कि प्री एग्जाम के लिए ऑफिस असिस्टेंट का जो एग्जाम होगा वो 1 अगस्त से शुरू होकर अठ-, 21 अगस्त तक चलेगा, यानी फेज़ के थ्रू है ये सब डेट्स दी हैं। 1 अगस्त को एक एग्जाम होना है, दूसरा 7 अगस्त को, तीसरा 8 अगस्त को, चौथा 14 अगस्त को और पांचवा इक्कीस अगस्त को। तो 5 चरण में यानी 5 फेजेस में ये स्केल 1 का ऑफिसर स्केल 1 और ऑफिस असिस्टेंट का एग्ज़ाम होना है, जिसमें प्रीलिमिनरी है यानी कि ये प्री एग्ज़ाम होगा और सिंगल एग्जामिनेशन जो नेक्स्ट होगा स्केल सेकंड और थर्ड के लिए, यानी कि ये ऑफिसर स्केल 1 और 2 के लिए, 1 स्केल के लिए ऑफिस असिस्टेंट के लिए नहीं है। ये सिंगल एग्जामिनेशन है जो 25 सितंबर को होना है। Main examination scale 1 and office assistant के लिए जो होगा वो मेन एग्जाम 25 सितंबर यानी सेम डेट में स्केल सेकंड और थर्ड का जिस दिन एग्जाम है सेम उसी दिन, और ऑफिस असिस्टेंट का 3 अक्टूबर को एग्जाम ये कंडक्ट कराया जाएगा। पीएसबी के लिए जो भी सीआरपी क्लर्क 11 को कंडक्ट करने वाले हैं, अगर आपका कैटेगरी इसमें आता है कि सीआरपी पीओ या एमटी या फिर 11, सीआरपी एसपीएल 11 में आपने फॉर्म फिल किया है तो इसका प्रिलिमिनरी एग्जाम जो है 28 अगस्त को होना है। क्लर्क के लिए जो होंगे एग्जामिनेशन वो क्ला-, 28 अगस्त को, 29 अगस्त को, 4 सितंबर और 5 सितंबर को होंगे। एंड then ठीक इसी तरह से प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए यानी पीओ पोस्ट के लिए 9 अक्टूबर, 10 अक्टूबर, 16 अक्टूबर और 17 अक्टूबर को होंगे। स्पेशलिस्ट ऑफिसर इसमें जो भी कंडक्ट हो रहे हैं एग्जाम वो 18 और 26 दिसंबर को होंगे इसके प्री एग्जाम पीएसबी सेक्शन में। मेन एग्जामिनेशन इसका जो क्लर्क लेवल का होगा वो 31 अक्टूबर एंड प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए 27, अ, नवंबर को एग्जाम होगा, ये कंडक्ट कराया जाएगा। वहीं ऑफिसर जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर होंगे उनके लिए यह एग्जाम 30 जनवरी 2022 में कंडक्ट होगा। प्रोसेस रजिस्ट्रेशन का सभी को लगभग पता है, उसके बावजूद भी कुछ समझ लेते हैं कि प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या होगा कि the registration process will be through the online mode only. तो आपको ये क्लियर कर दिया गया कि ऑनलाइन माध्यम से ही आप कोई भी फॉर्म फिल करेंगे, कोई भी ऑफलाइन मोड में यह फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होता है। Registration for both preliminary and main examination, जो प्रिलिमिनरी और मेन एग्जामिनेशन यानी प्री और मेन दोनों के लिए कर रहे हैं, वेर एवर एप्लीकेबल, जिनके लिए ऐसा होगा वहाँ पर ये फॉर्म उस तरह से रजिस्ट्रेशन कराने होंगे। Candidates, candidates will be required to upload the following documents as per the specification given advertisement. जैसा कि इनके एडवर्टाइज में कहा गया है कि जिस तरह से जो चीज़ें अपलोड करनी है आपको उसी फॉर्मेट में करना है। जैसे फोटोग्राफ का एप्लीकेंट का अगर है तो वो 20 के बी से 50 के बी के बीच होना चाहिए, जे पी ई जी फॉर्मेट में होना चाहिए।
सिग्नेचर जो है एप्लीकेंट के वो 10 के बी से 20 के बी के बीच में हो जे पी ई जी फॉर्मेट में, एंड थंब इंप्रेशन जो एप्लीकेंट का लगेगा इसमें 20 से 50 के बी जे पी ई जी फॉर्मेट में। स्कैंड कॉपी जो भी लगेंगी हैंड रिटन डिक्लेरेशन की, वो फॉर्मेट इस तरह से होगा कि यहाँ पर 50 के बी से 100 के बी के बीच में जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो ये यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं आपको उसकी डिटेल्स हैं एंड डिटेल्ड नोटिफिकेशन इसका आप पढ़ सकते हैं I B P S dot in की वेबसाइट पर। Prospective candidates are advised to visit official website I B P S dot in regularly for the detailed info notification for each of the above examination to be displayed in due course. समय समय पर जो भी चीज़ें इसके डिस्प्लेड की जाएंगी तो आप इसके जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर सर्च करके आप इस चीज़ों को चेक कर सकते हैं। The next one top main disclaimer इन्होंने दिया है कि IBPS however reserve the right to change the process including the guidelines modalities state above the basis of the administrative reason. किसी भी कारण से परीक्षा रद्द भी की जा सकती है या आगे भी बढ़ाई जा सकती है, यह राइट्स IBPS के पास होते हैं। And court order, government advertisers E T C जितने भी इसके रिलेटेड में ये चीज़ें मौजूद होती हैं। तो आई होप कि इससे आपको एक इन्फॉर्मेशन मिली कि जो आपके एग्जाम्स होने हैं आप इसके अकॉर्डिंगली, यानी कि इस टेंटेटिव कैलेंडर जो है online C R P N R R Bs का, इसके अकॉर्डिंग आप अपने आप को प्रिपेयर रखेंगे।